तीनों का। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। बहुत दिनों से बेटे का रूम ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहा था, उसका wardrobe ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहा था। तो मैं जैसे होता है ना कि जैसे ही आते हैं वह कपड़े इधर से उधर रख देते हैं, तो वीकेंड में ना वन वीक में ना एक दिन मैं उसके कपड़े को ठीक से अरेंज कर देती हूँ। तो इधर बहुत दिनों से नहीं हो पा रहा था सारे काम, और बहुत फेस्टिवल भी स्टार्ट होने ही जा रहा है। तो धीरे धीरे काम को अगर फिनिश नहीं करेंगे तो एक बार ऐसा हो जाएगा कि ना ढेर सारे कामों का बंडल लग जाता है और वो जल्दी ख़त्म भी नहीं होता है। तो आज इस रूम की पूरी सी साफ़ सफाई करने के साथ मैं उसके wardrobe की सफाई कर रही हूँ। तो सबसे पहले जितने भी कपड़े थे मैं उसको अच्छे से निकाल दिया और अच्छे तरीके से साफ़ करके एक प्लेन पेपर या कोई भी मैट वगैरह डाल दूँगी। पुराने मेरे पास मैट पड़े हुए थे जो ख़राब हो चुके थे, मैं उसको अरेंज करके, इसमें प्लास्टिक के मैट थे, मैं इसको टेबल पे पहले डालती थी फिर यहाँ डालने लगी। और अच्छे तरीके से कपड़े को पहले चेक कर लिए कि कौन बाहर के थे कौन अंदर के थे, मतलब घर के कौन से कपड़े थे। तो बाहर वाले कपड़े मैं अलमीरा में रखती हूँ, जो मेरा गोदरेज अलमीरा है उसमें रखती हूँ। और ये सारी चीज़ें मैंने फ़ोल्ड करके एक जैसे एक ट्राउज़र का अलग कर दिया और शर्ट का टी शर्ट का अलग कर दिया। आप चाहे तो इसको ऑर्गेनाइज़र में भी रख सकते हैं बहुत सारे। तो मैं छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र में सॉक्स हो जाता है, उसकी हैंकी हो जाती है, ये चीज़ों को अच्छे तरीके से फोल्ड करके रख देती हूँ ताकि ईज़िली बेटे को भी आसानी से मिल जाए। हाँ, स्कूल जाने के टाइम में कभी-कभी थोड़ी हड़बड़ होती है तो कपड़े तो इधर से उधर हो ही जाते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट कोशिश करती हूँ कि उसके कपड़े इस तरह अरेंज करूँ कि मेरे बेटे को भी आसानी से मिल जाए। तो जितनी हैंकी है ना उसको फोल्ड करके एक तरफ और उसके जो भी सॉक्स वगैरह है वो एक तरफ रख दे। तो ऑर्गेनाइज़र का यूज़ करने से ये फ़ायदे होते हैं कि आपके कपड़े एक दूसरे से टच नहीं होते हैं, मैसी नहीं होते हैं और बहुत आसानी से ईज़िली मिल जाते हैं। तो इस तरह मेरे बेटे का wardrobe में अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज भी हो गया और मैं इधर एक प्रेस वगैरह भी रख देती हूँ, इसीलिए कि आसानी से मुझे मिल जाए, ताकि बेटा जब भी स्कूल जाए तो फटाफट उसकी कुछ ड्रेस है या कुछ भी है वो प्रेस हो सके। और ये जो सारे सामान जो फैले हुए हैं इसमें बहुत सारे आइटम जो चॉकलेट का बिजनेस स्टार्ट था ना, तो चॉकलेट जो रक्षाबंधन मैंने किया था वो सामने सारा सामान बाहर ही था। तो जो भी कुछ बच जाता है मेरा सीजन ऑफ होने के बाद, मैं उसको अच्छे तरीके से पैक करके आसानी से एक जगह रख देती हूँ, पूरी तरह से सील वगैरह करके, क्योंकि वो वन ईयर के बाद ही फिर निकलता है। तो इसको अच्छे तरीके से पैक करके रख दूँगी कि जो भी रेस्ट सामान है वो आसानी से मुझे मिल जाए।
मैं इस wardrobe को भी क्लीन करूँगी कि उसमें बहुत सारे ऐसे कपड़े थे जो पुराने हो चुके थे और यूज़ हो नहीं रहे थे, और इसमें बहुत सारे पुराने बेडशीट थे जो मैं उसको हटाना चाह रही थी। तो नीट एंड क्लीन करते करते मैंने सोचा कि चलो इसकी भी साफ़ सफाई मैं कर ही दूँ। तो इसमें से पहले सारे कपड़ों को तो मैंने निकाल दिया और उसमें से पहले चूज़ कर लेती हूँ कि पहले कौन से मुझे रखने हैं और कौन से मुझे साइड करने हैं। इससे तो एक कपड़ों का सारे ऐसे इसमें बेडशीट और सोफ़ा कवर निकले जो इसको मैं रीयूज़ करूँगी और उसमें क्या करूँगी मैं आगे की वीडियो में ज़रूर बताऊँगी इसका रीयूज़ कैसे, इस तरह इस बेडशीट वगैरह क्या पुराने बेडशीट हो जाते हैं तो मैं इसको फेंकूँगी तो नहीं, ना ही मैं किसी को दे रही हूँ। इसका रीयूज़ क्या करूँगी मैं आगे की वीडियो में आपको ज़रूर बताऊँगी। और इस तरह मेरा ये wardrobe भी अच्छे तरीके से अरेंज हो जाता है। सोफ़ा वगैरह को उसको धूप दिखाने की जो नीड थी मैंने उसको दिखाया और अच्छे तरीके से इसको अरेंज करके रख दिया। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Okay, bye bye.